नमस्कार दोस्तों, मैं यानी Deepika एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके लिए अपने बचपन की यादों से कुछ किस्से लेकर, कुछ गुदगुदाते से हिस्से लेकर। आज की जो यादें हैं ना, ये दरअसल एक ख़ास मौसम और एक ख़ास काम से जुड़ी हुई हैं। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारी ज़िंदगी में जो बचपन का जो वक्त होता था, तब हमारे मन मासूम हुआ करते थे, हमारी इच्छाएँ बहुत कम हुआ करती थीं और हम इतने स्वार्थी नहीं हुआ करते थे। छोटी-छोटी चीज़ों में हमें खुशियाँ मिलती थी। आज जब मैं याद करती हूँ तो मुझे महसूस होता है कि बचपन के जो स्वाद थे ना, वो स्वाद अब उन्हीं चीज़ों में है ही नहीं, क्योंकि अब वो फीलिंग्स नहीं हैं। अब हम दुनिया के साथ आगे बढ़ते हुए इतनी सारी चीज़ें अपने अंदर लेकर बैठे हुए हैं और इतने सारे बैगेजेस हम ढो रहे हैं कि कहीं ना कहीं वो एहसास ख़त्म हो गए हैं, है ना? तो चलिए उन एहसासों को फिर से ज़िंदा करते हैं, एटलीस्ट करने की कोशिश करते हैं और सुनते हैं ये यादें। तो सर्दियों का जो टाइम होता था ना, इसमें हमारे गढ़वाल में ये ट्रेडिशन है, ये परंपरा है कि संयुक्त रूप से गाँव वाले अपनी जो उनकी उनके बॉर्डर्स होते थे उसमें फैले जंगलों से घास और लकड़ी काटते थे। देखिए कितना खूबसूरत एक रिश्ता था नेचर से पहाड़ के लोगों का कि जो जंगल होता था गाँव का, जो साझा जंगल होता था, जो किसी एक की प्रॉपर्टी नहीं था, वहाँ लोग ऐसे नहीं कि आ, घास की ज़रूरत तो उनको चौबीस बारह महीने चौबीस घंटे रहती थी, है ना। पालतू जानवरों को तो घास और जलाने के लिए लकड़ी तो हम इंसानों को चाहिए ही होती थी। लेकिन ऐसा नहीं करते थे कि भाई जंगल है तो जब मन किया उठे और घास और लकड़ी काट कर आ गए। मेरी दादी बताती हैं कि जो हमारी परदादी थी उन्होंने एक भरा पूरा जंगल खड़ा किया बांज यानी ओक के पेड़ों का। और दादी बताती थी कि बिल्कुल अपनी औलाद की तरह उन्होंने उन पेड़ों को पौध से लेकर और विशालकाय पेड़ बनने तक पाला पोसा, एक तरह से उनकी बहुत देखभाल करी। एक्चुअली क्या था कि उस समय के लोग जानते थे कि जो नेचर है, जितना हम उसकी देखभाल करेंगे उससे सौ गुना हमें देख हमारी देखभाल करेगी। और जंगल में सिर्फ घास और लकड़ी नहीं होती है। अगर आप पहाड़ों में जाएं और जंगलों में आप गौर से देखें तो ज़मीन में दुनिया भर की हर्ब्स, जिसे वनस्पतियाँ कहते हैं, जिनमें इतने सारे गुण होते हैं जो हमें मालूम तक नहीं हैं, वो भी पनपती हैं पेड़ों के नीचे घास के बीच। तो अगर अंधाधुंध कटान होगा तो उनको नुकसान होगा।
अब हर साल मार्च के महीने से ही पहाड़ों में, जंगलों में आग की खबरें आती जाती हैं और हर साल ये आग बढ़ रही है। इसका खामियाजा जंगल तो भुगत ही रहे हैं, सारी वनस्पतियाँ ख़त्म हो जाती हैं और इंसानों पर भी उसका उतना ही असर पड़ रहा है, है ना? तो अब जो ये चलन है ना, कुछ साल से ये ख़त्म हो गया। जो हर साल जो लोग घास काटते थे जंगलों में, एक पर्टिकुलर टाइम पे घास और लकड़ियाँ काटी जाती थी। कुछ दिन तय होते थे कि इतने दिन तक घास काटी जाएगी, इतने दिन तक लकड़ी काटी जाएगी। क्योंकि अब वहाँ लोग भी कम बचे हैं और जो हैं वो ज़रूरत के हिसाब से उनके अपने ही जो अपने ही जो खेत हैं, जो अपने हिस्से के जंगल हैं, वहाँ से उनका गुज़र बसर पूरा हो जाता। तो मुझे इन दिनों का ख़ास इंतज़ार रहता था, क्योंकि इन दिनों स्कूल की छुट्टियाँ होती थी और मैं अपने हम उम्र बच्चों के साथ माँ या चाची का हाथ थामे जंगलों की तरफ चली जाया करती थी। घास काटने से पहले सारी औरतें इकट्ठी होकर गोल घेरे में घूमते हुए गीत गाती थी। ये हमारे ट्रेडिशनल पहाड़ी गीत होते थे, है ना, चौफला वगैरह। गोल घेरे में घूमते हुए इन गीतों को गाया जाता था। विरह और तकलीफ़ के गीत जो ऊँचे पहाड़ों से टकरा कर फिर उन्हीं तक पहुँच जाते थे। उन गीतों के बोल तो बहुत मीठे होते थे, लेकिन उनके अर्थ उतने ही नुकीले। चुभें तो ऐसी उदासी छोड़ जाएँ कि जो तमाम उम्र आँखों से रिसती रहे चुपचाप। कुछ गीत उल्लास और खुशी के भी होते थे। ऐसे गीतों को गाती हुई औरतें, यानी खुशी के गीतों को गाती हुई औरतें मुझे बांझ की जड़ से निकले पानी की तरह लगती, जीवन से भरी हुई, मीठी, एकदम चमकदार। जब गाना ख़त्म हो जाता उसके बाद सब औरतों में आपस में गुड़ बांटा जाता, किसी की मन्नत पूरी होने की खुशी में या किसी और खुशखबरी की वजह से। कई बार तो सिर्फ इसलिए कोई गुड़ बांट देती थी कि उनके मायके से चिट्ठी आई है। उस वक्त वो गुड़ हमारे लिए दुनिया की सबसे मीठी और सबसे अनमोल चीज़ हुआ करती थी। स्वाद महसूस करने की भी शायद एक उम्र होती है, वरना अब गुड़ में वो स्वाद ही नहीं आता। जब हमारी माएँ, चाचियाँ, बड़ी बहनें घास या लकड़ी काट रही होती तो हम क्या करते थे, हम पिरूल यानी चीड़ की जो सूखी पत्तियाँ होती हैं उनका बड़ा सा ढेर बनाते, उस पर बैठते और पहाड़ी से नीचे फिसलते, तो वो हमारी फिसल पट्टी बन गई, है ना। हमारे लिए वो एक एडवेंचर हो जाता था। छोटी सी पहाड़ी से नीचे की ओर जब हम फिसलते तो उस वक्त महसूस होता जैसे हम आसमान से ज़मीन पर आ रहे हैं। इतना उन्मुक्त और वेटलेस, भारहीन महसूस करते। चटकती धूप में बैठकर हम नींबू सानते, नमक, मिर्च और गुड़ मिलाकर जो नींबू बनता उसका स्वाद कुछ ऐसा था जिसको सिर्फ महसूस किया जा सकता है। शब्दों की सीमा से परे था वो स्वाद। पत्थरों से घर बनाते, उसमें चीड़ की छोटी छोटी टहनियों के गुड्डे गुड़िया रखते और इतनी संजीदगी से खेलते जैसे सच में उनकी ज़िंदगी जी रहे हैं।
मैं बस एक और बार किसी सर्दी में वहाँ उन्हीं जगहों पर होना चाहती हूँ। वो सब फिर से महसूस करना चाहती हूँ, लेकिन डरती हूँ कहीं उन जगहों ने मुझे पहचानने से इनकार कर दिया तो। मैं जिस तलाश में, जिस सुकून की तलाश में उस जगह को छोड़ आई थी, उसी तलाश में वहाँ फिर वापस जाना चाहती हूँ। तो फ़िलहाल तो बस ये यादें ही ज़रिया है वहाँ तक दोबारा वापस जाने का। तो मेरे साथ बने रहिए यादों के सफ़र में, और चैनल को आपने सब्सक्राइब तो करना ही करना है, शेयर भी कीजिएगा। Thank you.